हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे Bend Deduction के बारे में। लेकिन Bend Deduction कितना करते हैं, कितना डिडक्ट करते हैं, कितने डिग्री के लिए कितना डिडक्ट करते हैं, उससे पहले हम ये समझ लेते हैं कि Bend Deduction आखिर होता क्या है। तो जैसा कि हम डायग्राम में देख पा रहे हैं, जो हमारी स्टील रॉड होती है, जैसे कि ये स्ट्रिप है, जब इससे हम बेंड कर रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर 90 डिग्री बेंड है, तो यहाँ पर हो क्या रहा है, जो लेंथ है स्ट्रिप की वो इंक्रीज़ कर रही है। तो जब हम इसकी कटिंग लेंथ निकालेंगे तो ये मान के चलते हैं कि इसकी जो लेंथ आएगी वो ज़्यादा आएगी ड्यू टू बेंड। तो उस टाइम बेंड की वजह से लेंथ में जो इंक्रीज़ हुआ है उसे डिडक्ट कर देंगे, that is bend deduction. इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि जो Bend Deduction जो निकालते हैं हम वो किस तरीके से निकालते हैं, तो Bend Deduction जो निकलता है वो एक तो एज पर एक्सपीरियंस निकलता है एंड सेकंड जो निकलता है वो एज पर I S code निकलता है। अब इसके लिए I S code है अपना I S 2502 1963। तो अब हम देख लेते हैं कि एज पर एक्सपीरियंस क्या वैल्यूज़ होती हैं and as per I S codes क्या होती हैं। अगर मैं बात करूँ एज पर एक्सपीरियंस के बेसिस पे, तो जैसा कि हम जानते हैं जो 45 डिग्री बेंड होता है, 45 डिग्री बेंड के लिए हम जो डिडक्शन लेते हैं वो करते हैं हम वन डी। अब यहाँ पे डी का मतलब होता है डाई ऑफ स्ट्रप, जिस भी डाई का हम स्ट्रप यूज़ में ले रहे हैं वो हमने यहाँ पे यूज़ में लेना है, ठीक है। उसके बाद वैसे ही आता है 90 डिग्री बैंड, तो 90 डिग्री बैंड के लिए हम जो डिडक्शन लेते हैं वो करते हैं हम टू डी। 135 डिग्री बैंड के लिए हम जो डिडक्शन लेते हैं वो करते हैं थ्री डी। एंड जो 180 डिग्री बैंड होता है उसके लिए जो हम डिडक्शन करते हैं that is four D. तो ये जो डिडक्शन लिए हैं ये हमारी एज पर एक्सपीरियंस के बेसिस पर है। किसी भी कोड में या कहीं भी अपना ऐसा मेंशन नहीं है कि जो वैल्यूज़ हैं ये एज पर I S code में दी गई हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। जो I S codes जो वैल्यू देता है वो एक अलग वैल्यूज़ देता है। जैसे कि अगर मैं I S codes क्या कहता है Bend Deduction के बारे में, तो उसके लिए हम कोड फॉलो करेंगे that is I S 2502, sorry it's 2502 1963, ठीक है, ये वाला कोड हम फॉलो करने वाले हैं। तो अगर हम बात करें I S 2502 1963 के बारे में, तो ये कोड हमारे ये कहता है कि अगर 45 डिग्री का बैंड है तो उस केस में जो हम डिडक्शन करेंगे वो हम करते ही नहीं हैं। अगर 45 डिग्री का बैंड कहीं भी आ रहा है तो वहाँ पे हम डिडक्शन करते ही नहीं हैं। और जैसे कि अगर Bend Deduction की बात करूँ तो स्ट्रप्स के केस में तो हम Bend Deduction कहीं भी नहीं करते हैं, चाहे 90 डिग्री का बैंड हो चाहे 135 डिग्री का बैंड हो, Bend Deduction हम करते ही नहीं है स्ट्रप्स के केस में, ऐसा अपना I S code कहता है, ठीक है। अब थोड़ा I S code की तरफ हम देख लेते हैं कि ऐसा कहाँ लिखा हुआ है ये सब चीज़ें कि 45 डिग्री के लिए हम Bend Deduction करते ही नहीं है या फिर 90 डिग्री के लिए कितना Bend Deduction कर रहे हैं, तो ये सब हम I S code में देख लेते हैं। अगर हम ओपन करते हैं I S 2502 1963, तो टेबल नंबर 4 में हमें मेंशन है कि 45 डिग्री बैंड के लिए हम कितना करते हैं, या फिर जो बेंटअप बार्स है, बेंटअप बार्स की हम कटिंग लेंथ किस तरीके से निकालते हैं, तो वो यहाँ पे मेंशन है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करते हैं।
तो ये जो बार दे रखी है यहाँ पे 45 डिग्री का बैंड दे रखा है, तो यहाँ पे 45 डिग्री बैंड के लिए जो इसमें डिडक्शन की हुई है, अगर इसकी कटिंग लेंथ इसमें देखा जाए तो किस तरीके से निकाली हुई है, A plus C plus E, यानी कि यहाँ पे जो डिडक्शन किया हुआ है 45 डिग्री बैंड के लिए कितना लिया हुआ है, 0 डिग्री bend deduction लिया हुआ है। ठीक है, तो कोड में 45 डिग्री का यहाँ पर मेंशन है, तो आप इसके थ्रू इस तरीके से देख सकते हैं चीज़ें। वैसे ही अगर मैं इसके थोड़ा नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो टेबल नंबर 5 में यहाँ पे हमें एक डायग्राम मेंशन है जिसमें हमारा बार जो है वो 90 डिग्री बैंड कर रहा है। अब जब 90 डिग्री बैंड कर रहा है तो उस केस में जो इसका कटिंग लेंथ निकालने का हमें फॉर्मूला दिया गया है वो दिया गया है A plus E minus half into R minus small D. अब ए तो ये हो गया, जो भी हमें चीज़ें लेनी है यहाँ पे डायग्राम में थोड़ा यहाँ तक आउटर टू आउटर मेंशन है, लेकिन इसमें साफ लिखा हुआ है approx total length of bar L measured along centre line, यानी कि जो लेंथ जो मेजर कर रहे हैं हम ये centre to centre line measure करनी है। तो यहाँ पे ए प्लस ई ये हो गया। अब इसमें ये 90 डिग्री बैंड के लिए कितना डिडक्शन किया हुआ है, तो ये किया हुआ है minus half into R minus small D. ठीक है, स्मॉल डी हो गया हमारा dia of bar, half into R. R का मतलब क्या है यहाँ पे, आर का एक फॉर्मूला होता है आर इक्वल टू होता है यहाँ पे के इंटू डी। अब के क्या है और ये कहाँ से आया, तो अगर हम इसके स्टार्टिंग पेजेस पे जाते हैं, अगर थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो पेज नंबर 6 पे ये डायग्राम मेंशन है। जैसे यहाँ पे 90 डिग्री का बैंड दे रखा है, तो यहाँ पे जो रेडियस मेंशन है अगर वो यहाँ पे देखो तो ये दे रखा है हमें के इंटू डी दे रखा है, यानी आर की वैल्यू कितनी है हमारी, के इंटू डी है। अब यहाँ पे के की वैल्यू क्या है, तो नोट नंबर 1 में ये मेंशन है K has a value of 2 in the case of mild steel and 3 in the case of medium tensile steel and 4 in case of cold twisted deform bar, यानी कि एच वाई एस डी बार के लिए कितना दे रखा है यहाँ पे 4 दे रखा है। वहीं इसके बाद इसमें एक लाइन और मेंशन है, in the case of bars above 25 mm however it is desirable to increase the K value to 3 4 6, यानी कि अगर जो डाया ऑफ बार है वो हमारा 25 एम से अगर ज़्यादा होता है तो जो के की वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, 3 हो जाएगी माइल्ड स्टील के लिए, 4 हो जाएगी मीडियम टेंसाइल स्टील के लिए एंड 6 हो जाएगी एच वाई एस डी बार के लिए। ठीक है, तो यहाँ से हम के की वैल्यू लेते हैं। तो उसके बाद जो हम वैल्यूज पुट करेंगे इधर, तो उसके बाद जो 90 डिग्री का जो Bend Deduction आएगा वो हमने यहाँ पे पुट करना है। कोड जो Bend Deduction है, कोड का एक अलग क्राइटेरिया है कि Bend Deduction किस तरीके से हो सकता है। इसके अलावा मैं जो I S 2502 1963 है इस पर एक अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको पूरा I S 2502 1963 पूरा I S code आपको मैं समझाऊंगा। आई होप आपको ये पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा और Bend Deduction किस तरीके से करते हैं, किसके लिए कैसे I S code का कैसे यूज करते हैं Bend Deduction में, ये सब चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। सो, मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में जो होगी हमारी I S 2502 1963 के ऊपर। Thank you.